हेलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टोपिक है विंडो 11 में विंडो फायरवाल एरर 1068 आता है तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गया यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भू चलिए शुरू करते हैं आप आपको क्या करते हैं सर्च पर क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा इसके बाद यहां पर आपको सबसे नीचे आना है नीचे आने के बाद यहां पर सबसे नीचे आने के बाद यहां पर आपको दिख जाएगा विंडो डिफें यहां पर इसी है हैं आपको केस में भी नीचे आमें आपको दिखायगा तो आपको इसको सर्च करने के बाद आपको क्या करना इसके बाब डबल क्लिक कर देने हैं лись तरह start पे click कर देने, start पे click करने के बाद यह service run होना शुरू हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे apply पे click कर देने, उसके बाद यहाँ पे आपको ok पे click कर देने, यानि यहाँ से आपको यह check कर देने आपके case में यह service stop तो नहीं है, stop होगा तो आपको इसको start कर लेने, इसके बाद इस window को यहाँ से close कर देने, अब आपको क्या करना है, यहाँ पर start पर right click करना है, इसके बाद यहाँ पर आपको setting दिख जाएगा, इसके बाद यहाँ पर आपको click कर देने, click करते हैं, इस तरह से window open हो जाएगा, इसके बाद यहाँ पर दिख जाएगा open window security, इसके ओपर आपको click कर देना, click करते हैं इसمكن你 стр. window open हो जाएगा, या तब this is scary window open कर लिजाएगा, या नहीं तो क्या किया ऐहाँ पर click करको, यहाँ पर ऐहाँ पर जो जाहेगा, इसपर देल करो, इस तरब start window open हो जाएगा, या नहीं तौम यहां पर आप सबसे नीचे देखेगा है यहां पर नीचे दिखेगाए रिस्टोर फायरवाल टू डिफॉल्ट इसके उपर आपको क्लिक कर दिने किलिक करते हैं इस तरह से विंडू ओपन हो जाएगा अपिन लेकिन क्लिक करने से पहले आप एक चीज ध्यान रखेगा आपन किलिक करदें किलिक करने के बाद यह विंडो आ जाएगा सेम चीज जो मैंने बताया हुआ यहां पे लिखा हुआ है इसके बाद आपको क्या करना यहां पर यहां से क्लिक करते हैं यह रिएस्टोर हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करना इस विंडो को यहां से क्लोज करते क्लोज करने के बाद आप चेक कर सकते हैं आपका जो भी विंडो फायरवाल का रिलेटर प्रॉलम होगा वो सारा प्रॉलम फिक्स हो गया होगा और प्लीज गाइज चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें थैंक्यू